श्री केशव प्रसाद मौर्य जी, आपका पंजाब केसरी Navodaya Times के इस मंच पे बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद
हम आपका आभारी हैं कि आपने अपने व्यस्त समय से थोड़ा समय हमारे लिए निकाला, हमको दिया। और मैं अब सीधे चर्चा पे आता हूं, क्योंकि आपके पास बहुत बड़ा पदभार है, डिप्टी सीएम हैं, आप के पास इंटरटेनमेंट टैक्स विभाग है और आपके पास और भी कुछ विभाग हैं। पीडब्ल्यूडी सबसे बड़ा विभाग है और इस समय कोरोना का काल चल रहा है, तो निश्चित तौर पर बहुत से संकट आए होंगे आपके सामने।
जी।
काम कैसे कराएं, काम रुक गया होगा, आप लोग कैसे मैनेज कर रहे हैं, सबसे पहले ये बताइए आप।
बीच जब Lockdown था उस समय काम सब प्रकार से बंद किए गए थे, लेकिन आर्थिक गतिविधियां चलती रहें, लोगों को रोजगार मिलता रहे, इस बात को ध्यान में रख करके भारत सरकार की गाइडलाइन के क्रम में उत्तर प्रदेश सरकार ने एक निर्माण समिति का गठन किया था। उस समिति के माध्यम से हम लोगों ने डिस्कस करके यह तय किया कि जितने काम जो रेड जोन के एरिया हैं उनको छोड़ करके बाकी काम प्रारंभ करेंगे। तो इस समय की जो स्थिति है उसके हिसाब से लगभग हम सारे कामों को शुरू करने की तैयारी कर चुके हैं। अब तक लगभग 30,000 से अधिक हमारे जो श्रमिक हैं उनको और अन्य प्रकार का कार्य करने वाले जो लोग हैं उनको अकेले पीडब्ल्यूडी निर्माण निगम और सेतु निगम में कार्यरत हैं। सिंचाई विभाग है, नगर विकास है, अन्य जो हमारी निर्माण एजेंसियां हैं, अगर सब जोड़ेंगे तो इस समय लाख से ऊपर लोग रोजगार फिर से अपना पा करके काम प्रारंभ कर चुके हैं। जी,
जी, यूपी जैसा विशाल प्रदेश, उसकी समस्याएं भी उतनी विशाल हैं और सड़कों की स्थिति इस समय वहां कैसी है? बीच में सुना था कि सड़कें खराब थी, लेकिन आपने कहा था कि सड़कें एकदम ठीक हो जाएंगी।
यह मैं ही नहीं कह रहा हूं, हमारे जो जनप्रतिनिधिगण हैं और भाजपा के ही नहीं, जो दूसरे दलों के हैं, हो सकता है कि आपके सामने खुल करके जब कैमरा लगा हो ना कहेंगे, लेकिन सब इस बात को स्वीकार करते हैं कि उत्तर प्रदेश में सड़कों की दशा में बहुत सुधार है। बिना भेदभाव के हर क्षेत्र की सड़कों का निर्माण कराया जा रहा है, सुधार कराया जा रहा है और यह काम अभी जारी है और आगे भी ये जारी रहेगा।
ये आपके प्रदेश में इतनी बड़ी संख्या में कामगार लौटे हैं, आपने, मुख्यमंत्री जी ने, पूरी सरकार ने वादा किया है कि हम सबको भोजन भी देंगे, काम भी देंगे। कैसे कैसे काम दिए जा रहे हैं उनको?
देखिए, अभी जो प्राथमिक तौर से जो लोग वापस आ रहे हैं नंबर बहुत अधिक हैं, लेकिन अभी हम लोग मनरेगा के अंतर्गत चूंकि गांव के रहने वाले लोग हैं वहां पर बहुत सारे कार्य प्रारंभ किए, उसके माध्यम से रोजगार दे रहे हैं, उनका अलग से जॉब कार्ड बनाने का काम कर रहे हैं। जो श्रमिक हैं उनका रजिस्ट्रेशन करके 1000 रुपये उनके खाते में दे रहे हैं। बाहर से चल करके आए उनको एक मोदी और योगी किट के नाम पर राशन सामग्री भी 35 किलो लगभग का रहता है, वो भी देने का काम कर रहे हैं। तो हमारा प्रयास यह है कि कोई भूखा ना रहे, कोई जरूरतमंद है, अगर उसको कुछ पैसे की जरूरत है तो 1000 रुपए महीने डालने का काम प्रारंभ हुआ है। आगे भी इसको करते रहेंगे। जी,
जी, आपका जो सक्रिय राजनीतिक जीवन है वो मूलतः वीएचपी से शुरू हुआ था, विश्व हिंदू परिषद। आप आरएसएस में भी रहे, आप प्रदेश संगठन में भी रहे, आप प्रदेश संगठन में रहे, आप वहां पे अध्यक्ष रहे, आप सांसद रहे और आप इस समय उप मुख्यमंत्री हैं, तो आपका दायरा बहुत बड़ा है।
राजनीति नहीं करता। जी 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 जी।
और इस काल में सब लोग आपसे संपर्क करना चाहते होंगे, तो आप कैसे उनको सुनते हैं, कैसे सबको संतुष्ट करते हैं?
नहीं, नया ही चालू हो गया ना, जैसे हम आप स्काइप पे बात कर रहे हैं, ऐसे हम लोग डेली वेबिनार भी करते हैं, कभी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग भी करते हैं, कभी टेलीफोन से व्यक्तिगत हालचाल लेते हैं। लेकिन प्रदेश में लगभग 300 से 500 लोगों से प्रतिदिन बात करता हूं, इसका प्रयास करता हूं, वो चाहे डिजिटल प्लेटफॉर्म पर हो, चाहे मोबाइल के माध्यम से, चाहे टेलीफोन के माध्यम से। जी, संबंध
कोई उसके लिए समय निश्चित किया हुआ है?
नहीं, पहले तो सुबह हम लोग 8 से 10 बजे तक तो जितने फोन आए रहते हैं हमारे यहाँ, उनको सबको बैक करके बात करते हैं। बाकी इस समय तो आवास पे ही रहना होता है, बाहर कार्यक्रम नहीं होते, तो ये दिन भर चलता रहता है। जी
जी, आप राम जन्मभूमि को लेके जब आए थे तो राम जन्मभूमि को मुक्त करा लिया, मंदिर बनने की शुरुआत हो गई है।
जी
उसके साथ दो बातें और थी, अयोध्या, मथुरा, काशी।
जी।
तो मथुरा के बारे में केशव हैं आप, और केशव के बारे में क्या कुछ कर रहे हैं? क्या कोई विचार है कि हम करेंगे तो कैसे?
सब लोग इस बात से संतुष्ट हैं कि रामलला की जन्मभूमि का एक बड़ा आंदोलन, बड़ा संघर्ष इस देश में आज़ादी के बाद भी हुआ और आज़ादी के पहले भी हुआ, और उसका फैसला देश की सर्वोच्च अदालत ने दिया है और वहाँ पर कार्य भी प्रारंभ हो गया है। हर राम भक्त, हर राष्ट्र भक्त, हर कृष्ण भक्त, हर शिव जी का भक्त सब संतुष्ट हैं। पहले रामलला के शिखर का कलश स्थापित हो, फिर जैसी भविष्य की आवश्यकता होगी हमारे पूज्य साधु संत तय करते हैं, सरकार नहीं तय करती है।
जी अच्छा, आप बहुत नीचे से ऊपर आए हैं राजनीति में।
जी
आप में प्रधानमंत्री में एक रूपता है, चाय वाला चाय बेचने से प्रधानमंत्री बना, इधर एक चाय वाला डिप्टी सीएम बना है, और चाय वाला के साथ ये हमारे पेशे से भी जुड़ा है अखबार वाला। तो उस दिन कैसे थे और यहां तक पहुंचने की यात्रा आपकी कैसी रही, क्या क्या संघर्ष झेलने पड़े?
जी। देखिए, संघर्ष तो जीवन में रहते ही हैं किसी भी क्षेत्र में, क्योंकि हम लोग एक संगठन के कार्यकर्ता स्वयंसेवक के रूप में जब संगठन के अंदर आए तो कभी राजनीति का क्षेत्र हमारे लिए तय किया जाएगा ऐसा हम नहीं मानते थे। लेकिन हमारे पूज्य अशोक सिंघल जी अब नहीं हैं, लेकिन वो जहाँ भी हैं उनका आशीर्वाद रहा, उन्होंने कुछ सोचा होगा, मुझे इस क्षेत्र में काम करने के लिए भेजा। आज मैं यहाँ काम कर रहा हूँ। बाकी चाय बेचना गर्व की बात, अखबार बेचना गर्व की बात, गरीबी में जीवन जिया हूँ या मेरे लिए गर्व की बात है, किसान गरीब का बेटा हूँ, इस बात का मुझे गर्व रहता है और मैं वह दिन सदा याद भी रखता हूँ। जी।
आपके राजनीति का लक्ष्य क्या है?
राजनीति का लक्ष्य तो सेवा है, देश की सेवा करना, प्रदेश की सेवा करना, प्रदेश की गरीबों के जीवन में खुशहाली लाना, किसानों की आय को बढ़ाना और जो भी इस देश के अंदर हमारे लोग हैं उन सब के जीवन में एक ऐसा परिवर्तन दिखाई दे जिसमें वर्तमान कोरोना के काल में काफ़ी कुछ बदल गया है। पहले मकान की जगह घर परिवार में लोग रहने लगे, आने लगे हैं, तो काफ़ी बदला। हम लोग चाहते खुशहाल जीवन जो पहले होता था वैसा ही खुशहाल जीवन वर्तमान में भी हो और उसके लिए सरकार के स्तर पर केंद्र में माननीय मोदी जी के नेतृत्व में और प्रदेश में आदरणीय योगी जी के नेतृत्व में हम लोग लगातार काम कर रहे हैं। जी,
अच्छा, प्रधानमंत्री जी और आप में एक और एक रूपता है, उन पे एक आरोप लगा सीएम बनने के बाद हत्या का, आप पे पहले भी आरोप लग गया था, वस्तुतः सच्चाई क्या है लोग जानना चाहते हैं।
सच्चाई तो आपको यह पता चल ही गया है, जब न्याय प्रक्रिया इस देश के अंदर है और न्याय प्रक्रिया के अंतर्गत जब जांच पड़ताल करने के बाद कोर्ट में सुनवाई के बाद अगर ये सच सामने आता है तो सर जिन लोगों ने इस प्रकार से आरोप लगाए उनको शर्मिंदा होना चाहिए और इस प्रकार के आरोप राजनीति के अंदर कभी किसी के ऊपर फर्जी तरीके से नहीं लगाने चाहिए। जी,
मंदिर निर्माण का कार्य यूपी में कैसे चल रहा है?
ये तो ट्रस्ट
आपके पास इसका फीडबैक तो आता ही होगा।
नहीं, हमें मालूम है, लेकिन ये तो ट्रस्ट के लोग सब मानिए हमारे जो राम जन्मभूमि न्यास क्षेत्र जो ट्रस्ट बना हुआ है तो उस ट्रस्ट के महासचिव आदरणीय चंपत राय जी लगभग प्रतिदिन मीडिया को बताते भी रहते हैं और वहाँ काम प्रारंभ हो गया है। प्रारंभ होते ही वहाँ कुछ और मंदिर तोड़ करके वहाँ ढांचा जो खड़ा किया गया था उसके कुछ और अवशेष मिले हैं और इससे प्रमाणित है कि वहाँ रामलला का भव्य मंदिर था और देश की सर्वोच्च अदालत का फैसला एकदम सही था और इससे देशवासी उत्साहित हैं। जी
क्या वहां आपका जाना हुआ कभी?
नहीं, मैं सैकड़ों बार गया हूँ, मैं तो अयोध्या आंदोलन का हिस्सा ही रहा हूँ, लेकिन अभी इधर नहीं गया हूँ जब से Lockdown है।
नहीं, ये जब फैसला आया उसके बाद आप गए कि नहीं गए?
नहीं, उसके बाद हम जाने का कार्यक्रम बना ही रहे थे, लेकिन तब तक Lockdown आ गया, अभी नहीं जा पाए।
इस समय आपकी, मुख्यमंत्री की जी की और सरकार का मुख्य लक्ष्य क्या है उत्तर प्रदेश के लिए?
कोरोना संक्रमण के खिलाफ जो आवश्यकता है जनता की, उस आवश्यकता के अनुसार काम करना है और वह काम हमारी पूरी सरकार कर रही है और लगातार कोरोना संक्रमण से निपटने के लिए जो आवश्यक कदम उठाए जा रहे हैं, व्यवस्थाएं की जा रही हैं, यह सारा प्रबंध हो रहा है और हमें विश्वास है कि कोरोना संक्रमण पर प्रदेश भी विजयी होगा, देश भी विजयी होगा।
जैसे विपक्ष लगातार आरोप लगाता है, तरह तरह के आरोप लगाता है कि कोई काम नहीं हो रहा है, कोरोना बहुत बढ़ा दिया गया है, सरकार जो है बड़ी तानाशाही कर रही है। ये सभी दल, चाहे कांग्रेस हो, चाहे वो अखिलेश यादव पूर्व मुख्यमंत्री हो, इस बारे में आपका कुछ कहना है क्या? लॉ एंड ऑर्डर के बारे में भी वो लॉ एंड ऑर्डर को खराब बताते हैं कि
गाँव की नकारात्मक विपक्ष की भूमिका इस समय, चाहे कांग्रेस हो, चाहे सपा हो, चाहे बसपा हो, ये सारे लोग नकारात्मक रास्ते पर चल रहे हैं। इनका निचले स्तर का संगठन अगर सक्रिय होता तो जमीन की रिपोर्ट इनके पास आती, और जमीन की रिपोर्ट आती तो इनको निश्चित तौर से या आई हो तो ये घबराते हैं कि बीजेपी का संगठन भी काम कर रहा है और सरकार भी काम कर रही है और लोगों तक पहुंच रही है, और गांव के अंदर इन दलों के कोई कार्यकर्ता जनता के बीच में नहीं है, ये केवल मीडिया के बीच में है, सोशल मीडिया के बीच में है, और इसलिए सच्चाई से बहुत दूर है। हमारी सरकार, केंद्र सरकार भी, प्रदेश सरकार भी अच्छा काम कर रही है और लोग संतुष्ट हैं। जी,
अच्छा, जो लोग इस आधुनिक संचार साधनों से नहीं जुड़ पाते वो अपनी बात आप तक कैसे पहुंचा पा रहे हैं इस काल में, कोरोना का काल है,
हमारे कार्यकर्ता गांव-गांव, घर-घर पहुंच रहे हैं, लगातार सेवा करने के लिए भी पहुंच रहे हैं, लोगों की समस्याओं को भी जानते हैं। जो समस्याएं स्थानीय स्तर पर हमारे विधायक, सांसद, मंत्रीगण हल करा पाते हैं, हल कराते हैं। जो नहीं होती वो संगठन के माध्यम से सरकार के पास आती है, और जो भी जनहित के काम है, गरीब कल्याण के काम है, किसी के साथ अन्याय हुआ तो उसको न्याय दिलाने का कार्य है, उसको हम लोग कराते हैं। ठीक है जोशी,
तो किस तरह की समस्याएं कार्यकर्ताओं से मूलतः आ रही है वहां से?
समस्याएं तो विभिन्न प्रकार की होती है समाज में। जैसे जो भी गांव में रहता है, कहीं किसी की कुछ समस्या होती, किसी की कुछ समस्या होती, लेकिन जो भी समस्या होती है उसके समाधान का विधान है, व्यवस्था है और उसको कराया जा रहा है।
मूलतः कुछ कॉमन बातें होती हैं, जैसे हमको भोजन नहीं मिल रहा, हमको रोजगार नहीं मिल रहा, हमको खेती में प्रॉब्लम हो रही है, बिजली नहीं आ रही है।
भोजन को लेकर के, बिजली को लेकर के, सड़क को लेकर के इनकी शिकायतें नहीं रहती हैं। कुछ स्थानीय विवाद होते हैं, जमीनों के विवाद हो गए, खेतों के विवाद हो गए, कुछ ऐसे झगड़े होते हैं, या गांव में कोई विकास का काम नहीं हुआ उसकी डिमांड होती, मतलब रचनात्मक भाव से जो गांव के लोग बताते हैं वह सब काम जो किया जा सकता है उसको प्राथमिकता पर कराया जाता है। जी,
बहुत बहुत धन्यवाद, हम फिर संपर्क में आएंगे।
धन्यवाद।
धन्यवाद, नमस्कार।